करीब एक मंथ पहले adenium प्लांट की रिपोर्टिंग की थी और जो भी adenium के छोटे छोटे प्लांट ग्रो की थी, वो सीड से ही घर पर ग्रो की थी और दोनों ही वीडियो आप लोगों के साथ अपलोड कर चुकी हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक पर। आज के इस वीडियो में अगर आपने adenium प्लांट की रिपोर्टिंग कर लिए हैं और उसमें 10 से 12 पत्ते निकल चुके हैं तो इस स्थिति में adenium प्लांट की क्या केयर करनी चाहिए और कौन से फर्टिलाइज़र डालना उचित होगा ताकि आपके adenium प्लांट की ग्रोथ आगे और भी अच्छी तरह से हो और उसमें कॉडेक्स की आकार भी अच्छी तरह से बने। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगी। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये वही adenium के प्लांट है जिसे करीब एक मंथ पहले इसकी रिपोर्टिंग की थी। अब ये adenium प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी तरह से हो रही है और इसके कॉडेक्स भी आप देख सकते हैं, इसकी सुंदरता देखते ही बन रही है। तो इस समय एक फर्टिलाइज़र जो आपको इस प्लांट में डालनी भी है और कुछ केयर और सावधानियाँ भी आपको बरतनी है। तो सबसे पहले आपको करनी क्या है, जितने भी आपके adenium के प्लांट हैं ऊपर से आपको थोड़े-थोड़े इसके पत्ते को कट कर देनी है ताकि adenium में और नए ब्रांचों की उत्पत्ति हो। यानी कि अगर ऊपर से कट करते हैं तो आसपास से बहुत सारे ब्रांच आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि इस प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले ऊपर से थोड़े थोड़े जितने भी ऊपर के थोड़े से दो पत्ते हैं उसे आप रिमूव कर लें, बिल्कुल इस तरह से जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो ये सभी काम अपने adenium के छोटे adenium के प्लांट पर कर सकते हैं। और दूसरा काम है, इस समय आप कोशिश करें इसे फुल सनलाइट में रखें। जितना सनलाइट इस प्लांट को मिलेंगे इसकी ग्रोथ दुगनी तेज़ी से बनेगी। बस एक फर्टिलाइज़र जो आपको इस समय adenium के प्लांट में डालनी है, तो बस आपको करनी क्या है, आपको एक डब्बे में एक जग में पानी लेनी है, उसमें थोड़े से एक चुटकी के करीब फर्टिलाइज़र डालें, पोटास, और थोड़े से डीएपी।
अगर आप डीएपी के जगह आप बोन मील या फिर सिंगल सुपर फास्फेट भी यूज़ कर सकते हैं।
अगर आपके पास डीएपी नहीं है तो उसके जगह आप बोन मिल भी डाल सकते हैं या फिर सिंगल सुपर फास्फेट भी डाल सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है तो, नहीं तो डीएपी भी आप डाल सकते हैं। और इसके बाद थोड़े से एक काउ मैन्यूर जो मैं डाल रही हूँ इसे भी आप इसे पानी में घोल लें। और उसके बाद थोड़े से एक और माइक्रोन्यूट्रिएंट जो इसमें यूज करनी है वो है जाइम। बस एक एक चुटकी के करीब ही इसे भी पानी में घोल लें और बस इसे घोल कर आपको पौधे में यूज करनी है। ज़्यादा फर्टिलाइज़र भी इस स्थिति में आपको देने से बचने हैं। ज़्यादा फर्टिलाइज़र और ओवर वाटरिंग भी नहीं करें। जिस दिन आपको फर्टिलाइज़र डालना हो आपको उस दिन ओवर वाटरिंग और वाटरिंग ना करें। और उसके बाद दूसरा फर्टिलाइज़र ये ह्यूमिक एसिड जो मैं घर पर ही बनाई हूँ, जो गोबर के कंडे से बनाए जाते हैं। आप चाहें तो इस ह्यूमिक एसिड को आप मार्केट से भी खरीद सकते हैं, मार्केट में भी अवेलेबल हैं। किस प्रकार से ये ह्यूमिक एसिड बनाए जाते हैं आने वाले वीडियो में मैं बताने की कोशिश करूँगी। बस इन चारों फर्टिलाइज़र को adenium के प्लांट में डालनी है। मंथ में एक बार इस इस फर्टिलाइज़र को आप adenium के प्लांट में डालते रहें तो उसकी अच्छी ग्रोथ भी होगी और उसमें बहुत सारे मल्टीपल ब्रांच भी देखने को मिलेंगे और उसमें फ्लावरिंग भी देखे जा सकते हैं। तो इस समय आप ओवर वाटरिंग भी ना करें और ओवर फर्टिलाइज़र भी ना करें। और आने वाले विंटर सीजन में खासकर आपको adenium में जब ठंड ज़्यादा पड़े, कोहरे कुहासे गिरने लगे, तो आपको उस समय adenium के प्लांट को आपको ग्रीन नेट के अंदर रखनी है, यानी कि कड़ाके की ठंड से adenium के प्लांट को बचानी है, क्योंकि ज़्यादातर adenium के plant over fertiliser, over watering और ज़्यादा ठंड के वजह से इसके कॉडेक्स गल जाते हैं। तो ये तीन सावधानियां आपको बरतनी है adenium. और ये चारों फर्टिलाइज़र को मिक्स करके मंथ में आप इस adenium के प्लांट में डालते रहें तो आपको अच्छे रिजल्ट और इसके कॉडेक्स की ग्रोथ भी देखी जा सकती है। तो फ्रेंड्स, इस फर्टिलाइज़र का यूज करें और इस समय आप कुछ सावधानियां जो adenium के प्लांट पर बरत सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए धन्यवाद।